कैसे हैं दोस्तो मेरा नाम है आनंद और आपका स्वागा तेरी पब्लिक टेक यूटूब चैनल में दोस्तो अगर आप अपने मोबाइल से बहुत सारे वीडियोज रेकॉर्ड करते हैं और उन वीडियोज का साइज 25-30GB तक हो गया है तो आप स्टोरेज इंक्रीज करने के लिए सिंपली वीडियोज को डिलीट कर देते हैं लेकिन दोस्तो मेरे पास एक बहुत ही अच्छा मेथड है अगर आप इस मेथड को यूज करते हैं तो आपको वीडियो डिलीट करना नहीं होगा और साथ में आपके मोबाइल का स्टोरेज भी इंक्रीज हो जाएगा आप सिंपली एक वीडियो कनवर्टर को यूज करके उन वीडियो फाइल्स को कमप्रेस कर सकते हैं दोस्तो इस video converter का नाम है video converter आपको simply video converter सर्च करना है और इस video converter को download कर लेना है दोस्तो अगर आप इस video converter को use करते हैं तो आपको कुछ limitations दी जाती हैं मैंने इस video converter को purchase करके apk file को extract कर लिया है और मैं simply उस apk का link अपने website पे दे दूँगा और उस website का link वीडियो के description में मिल जाएगा तो दोस्तो आप free में एक paid video converter use कर सकते हैं और इस video converter apk को कैसे download करना है उस video का link इस video के description में मिल जाएगा इस video converter में बहुत सारे options दिये जाते हैं जैसे कि video converter, audio converter, audio cutter, audio merger, video cutter ऐसे बहुत सारे options दिये जाते हैं यहाँ पर मैं आपको सिर्फ video converter के बारे में बताऊंगा आपको simply क् converter पर प्रेस कर देना है और आप जिस भी video files को compress करना चाहते हैं उन files को select कर लेना है अगर आप free version use करते हैं तो आप एक time पे सिर्फ एक files को convert कर सकेंगे लेकिन अगर आप इस paid software को download करते हैं तो आप जितने चाहे उतने files को select कर सकते हैं दोस्तों मैं यहाँ simply एक video file को convert करके दि जैसे ही आप done पर प्रेस करेंगे आपके screen पर ऐसा option आ जाएगा सबसे पहले आपको format select कर लेना है फिर resolution select कर लेना है यहाँ पर एक compress को option रहेगा इसको select कर लेना है और video bit rate को 3000 से 5000 के बीच में रखना है अगर आपके video का bit rate है 10,000 तो आपको यह 100% पर दिखाई दे का 10,000 उसको decrease करके कर देना है 5000 और अगर आपके video का bit rate है 6 to 7,000 तो उसको decrease करके कर देना है 3,500 to 4,000 यहाँ पर bit rate आपको simply 60 to 70% के बीच में रखना है दोस्तो यहाँ पर जो estimated output size दिख रहा है वो है approximately 66 MB का अब आपको simply क्या करना है convert पर प्रेस करना है और आप चाहे तो यहाँ rename कर सकते हैं और simply start now पर एक बार प्रेस कर देना है start now पर प्रेस करने के बाद यह video file compress होना start हो जाएगा दोस्तो यह compression speed आपके mobile पर depend करता है अगर आप एक high end mobile यूज़ करते हैं तो यह video compression जल्दी complete हो जाएगा और अगर आप एक low end mobile यूज़ करते हैं तो थोड़ा ज़्यादा समय लगेगा दोस्तो आपको एक बात का ध्यान रखना है इस application को background में run करने दिना है इसके लिए आप simply battery optimization में जाके इसको remove कर सकते हैं जिससे कि यह application background में run कर सकेगा अगर यह video आपको अच्छा लगा हो तो जरूर से video को like कर देना और आपके friends को भी इस video converter के बारे में पता चले इसलिए इस video को share कर देना झाल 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 ओके दोस्तों यहाँ पर यहाँ फाइल कंवर्ट होने ही वाला है और टोटल टाइम लगा है 5 मिनिट 20 सेकंड्स का अब आप सिंप्ली इस वीडियो कंवर्टर को क्लोज कर सकते हैं यहाँ पर आप जिस वीडियो को देख रहे हैं यह वीडियो आफ्टर कंवर्जन है और यहाँ पर बहुत ही कम लॉस्ट देखने को मिला है इस वीडियो फाइल का साइज है 60 MB और अब मैं आपको वीडियो कंवर्जन का कॉलिटी दिखा देता हूँ दोस्तों यहाँ मुझे कोई ज़्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिल रहा है अगर आप इस मेथर को यूज करते हैं तो आप सिंप्ली बहुत सारा स्टोरेज सेव कर सकेंगे वीडियो अंत तक देखने के लिए शुक्रिया दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो जरूर से लाइक और कमेंट कीजिए ऐसे ही इंट्रेस्टिंग वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और आपका किमती समय देने के लिए धन्यवाद आपका दिन शुब रहे